सूरज हमसे लाखों किलोमीटर दूर है, फिर भी हमें सूरज से ऊष्मा प्राप्त होती है। सूरज और पृथ्वी के बीच अधिकतर स्थानों पर वातावरण नहीं होता है, इसे ही वैक्यूम अर्थात निर्वात कहा जाता है। ऊष्मा हम तक इसी निर्वात से होकर पहुंचती है। इस प्रकार के ऊर्जा के संचरण को विकिरण कहा जाता है। आमतौर से विकिरण का अर्थ है फेंकने की प्रक्रिया। ऊष्मा का विकिरण विद्युत चुंबकीय तरंगों के स्वरूप में होता है। हमें दिखाई देने वाला प्रकाश ये भी एक प्रकार की विद्युत चुंबकीय तरंग ही है। इस प्रकार ऊर्जा के संचरण को औष्णिक विकिरण कहते हैं। विकिरण में ऊष्मा के संचरण के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। प्रकाशीय ऊर्जा भी निर्वात से होकर गुजरती है और उसका संचरण विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में होता है। कैंप फायर में क्या होता है? भले ही हम इससे दूर खड़े रहे तब भी हम उसकी गर्मी महसूस कर सकते हैं। ऊष्मा का विकिरण के कारण संचरण होता है। इंफ्रा रेडिएशन अर्थात अवरक्त विकिरण, जिसे अवरक्त प्रकाश भी कहा जाता है, ये एक प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन अर्थात विद्युत चुंबकीय विकिरण है, जिसकी वेवलेंथ अर्थात तरंग दैर्ध्य लंबाई अन्य दिखने वाले प्रकाश की तुलना में लंबी होती है और इसी कारण सामान्यतः ये प्रकाश मानवीय आंखों को नहीं दिखता है। अवरक्त किरणों में बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा होती है। इंफ्रारेड थर्मोग्राफी, थर्मल इमेजिंग और थर्मल वीडियो ये इंफ्रारेड इमेजिंग विज्ञान के कुछ उदाहरण है। थर्मोग्राफिक कैमरा गर्म उष्ण पदार्थों और वस्तुओं द्वारा छोड़ी जाने वाली विकिरणों को खोजता है या उनका स्वीकार करता है। इन्हें ही थर्मोग्रामस कहा जाता है। चूंकि उन सारी वस्तुओं द्वारा जिनका तापमान शून्य से अधिक है, इंफ्रारेड अर्थात अवरक्त विकिरणों को छोड़ते हैं, इसी कारण थर्मोग्राफी द्वारा अंधेरे में भी छायाचित्र लेना संभव हो पाया है। जैसे रडार, रेटल स्नेक नाम का एक सांप है, उसके मुख पर औष्णिक विकिरण संसूचक अर्थात डिटेक्टर होता है, जिसके कारण वो घने अंधेरे में भी शिकार कर सकता है। अब हम इन दो बर्तनों में पानी भरते हैं। दोनों बर्तनों के पानी का प्रारंभिक तापमान 27 डिग्री है, लेकिन बर्तनों में से एक काले रंग का है और दूसरा सफेद रंग का है। हम इन दो बर्तनों को समान समय तक धूप में रखेंगे। दोनों बर्तनों में जो पानी है, क्या उसका तापमान समान होगा? चलिए देखेंगे।
ऐसा जान पड़ता है कि काले बर्तन में जो पानी है वो पानी सफेद बर्तन के पानी से अधिक गर्म हुआ है। तापमापक की सहायता से अब हम तापमान नापेंगे। काले बर्तन में जो पानी है उसका तापमान 37 डिग्री सेंटीग्रेड है और सफेद बर्तन में जो पानी है उसका तापमान 33 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि किसी भी वस्तु की ऊष्मा को अवशोषित करने की क्षमता ये वस्तु के रंग पर निर्भर होती है। काला रंग अधिक ऊष्मा अवशोषित करता है। देखते हैं कि ऊष्मा छोड़ने के संबंध में क्या होता है। हम दो बर्तनों में गर्म पानी भरेंगे और वे ठंडा होने के लिए रखेंगे। एक घंटे के बाद अगर हमने उन दोनों बर्तनों में पानी का तापमान नापा तो क्या वो समान रहेगा? क्यों ना आप इसे खोजें। थर्मस, चलिए अब हम इस थर्मस में गर्म पानी डालते हैं। इस पानी का प्रारंभिक तापमान नवासी डिग्री सेल्सियस है। हम थर्मस का ढक्कन बंद करेंगे, एक घंटे के लिए उसे अलग से रख देंगे। एक घंटे के बाद पानी का तापमान तिरासी दशमलव छह डिग्री है। चलिए अब हम यही कृति स्टील के जग के साथ करते हैं। पानी का प्रारंभिक तापमान छियासी डिग्री है और एक घंटे के बाद पानी का तापमान 60 डिग्री है। क्या आप बता सकते हैं कि पानी स्टील की अपेक्षा थर्मस में गर्म क्यों रहा? चलिए देखते हैं कि थर्मस किस प्रकार से तैयार किया जाता है। थर्मस फ्लास्क ये एक योग्य पद्धति से रोधित पात्र होता है। थर्मस के अंदर के भाग में कांच का कक्ष जैसा होता है और बाह्य भाग प्लास्टिक का बना होता है। बाह्य आवरण धातु जैसे स्टेनलेस स्टील से भी बना हो सकता है, जिसके कारण वह अधिक टिकाऊ हो जाता है। अंदर की सतह और बाह्य सतह के बीच निर्वात होता है। आमतौर से अंदर की कांच की सतह पर चमकदार धातु की एक पतली सी परत भी होती है। पात्र को ऊपर की ओर से स्क्रू जैसे स्टॉपर से बंद किया जाता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत तरल पदार्थ की सारी ऊष्मा संचयन अथवा संवहन अथवा विकिरण के मार्फत निकल जाती है। क्या थर्मस ठंडी वस्तुओं को ठंडा रख सकते हैं? क्यों ना आप कोशिश करके देखें। सारांश, औष्णिक विकिरण एक प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन अर्थात विद्युत चुंबकीय विकिरण होता है, जो कणों में होने वाले औष्णिक गति के कारण निर्माण होता है। विद्युत चुंबकीय विकिरण को यात्रा करने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। सूर्य से निकलने वाली इन्हीं विद्युत चुंबकीय किरणों की पारस्परिक क्रियाओं के परिणाम स्वरूप पृथ्वी को ऊष्मा प्राप्त होती है। हमने प्रकाश के विभिन्न स्रोतों के बारे में जाना और ऊष्मा के संचरण की तीन पद्धतियों के बारे में भी अध्ययन किया। वे तीन पद्धतियां हैं संचलन, संवहन और विकिरण।